नमस्कार दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ ध्यान की उप्योग इता करे बारे में जो की एक अर्वेट डॉक्टर के लिए कितना जरूरी है समझते हैं इसको बहुत आसानी से तीक हम सभी लोग जानते हैं कि एक डॉक्टर का सबसे बढ़िया जो एक डियाग्नोसिट टूल है उसका नाड़ी विग्यान परस डियाग्नोस करना जिससे आप डियाग्नोस कर पाए कि अभी प्रॉल्म है कहां अकसर लोग मुझसे बूसते हैं कि आप कैसे बता पाते हो कैसे कर पाते हो और उसके लिए एक यही बात बोलता हूँ कि द्यान करना बहुत जदा जरूरी है क्योंकि यहां सारी बात हो रही है चेतना की एक रोगिया एक पेशिट जब आपके पास आता है तो आपके दिवा सुस्टा के बाते हैं तो आपके चेतना आप कॉषन से बहुत ज़테ECT हाूत हो जाते हैं ःते हैं चैतना बहुत जदा जरूरी है काम में माली जी खुई कोई पेशिन आए आपके आपने उसकी देगी तो जब आप उसके टूच करते हैं अपना प्रूच्च के है पेता है कौन सा उदान वायू हो रही है अपान वायू हो रही है कुछ नहीं करना है वह चेतना ही अपने आप में आपको बताएगे कि भी यह दिक्कत है इसलिए ध्यान बहुत ज़रूरी है तो आपके प्योरिटी से अगर आपकी जो चेतना जो आपकी कॉंशन से वह अवेक आपने उसको टॉच किया तो जैसा में नेगा कि चेतना तो उसकी चेतना आप में थोड़ी सी आ गई तो अब भी मार हो सकते हैं आपको भी तो डिजीज हो सकती है अब हमें अपने आपको भी तो बचाना है इसके लिए भी ध्यान बहुत ज़रूरी है जब ध्यान करते हैं बावति ध्यान करते हैं, transcendental meditation करते हैं तो आपकी चेतना बहुत ज़ादा विकसेत हो जाती है प्लस आपकी और आपकी strength बहुत अच्छी बन जाती है और जो वह strength अच्छी बन जाती है तो छोटे मोटी जो ये imbalances होते हैं पर मालीजिए कि, कि यह स्ट्रेस के उपर इंपोस ho गया, तो उस्टे cycly आप इसलिएели बस सकते है। तो एपने आपको बचाने के लिए भी ध्यान जरूरी है और दूसरे को सही से डिया घ्नोर्स करने और तीसराzer की मैंने सबसे important बोला जब आप ध्यान करते हैं तो आप शान्त हो जाते हैं कफा मोड में नहीं लेकिन प्योर ओजस प्योर सब्टल मोड में इस्ते साथियों ध्यान जरूर करिये यह आपकी प्राक्टिस में आपको बहुत जादा बेनेफिट देगा प्रस आपकी अपनी और आपने आपकी स्ट्रेंथ अपनी इम्मूरिटी और अपने ओजस को बढ़ाने के लिए भी पहुत अचाहे प्राक्टिस मेडिटाशन रगली बलीव में फ्राय में इस इस आप में आपकी तूल पर यह बेटर और बेस्ट चिनिकल प्राक्टिस